diaper balu मटके बनाने के लिए जब मिट्टी को मिला रहा था, तब उसे सोने की चैन मिली। ये देख कृष्णा ने ये कहकर बालू से उस चैन को छीन लिया कि बालू ने मिट्टी उसी के पास खरीदी है। और राम का ये कहना था कि उसकी खेती से निकाली हुई मिट्टी है तो उस सोने पर पहला हक उसका बनता है। अब आप ही बताइए कि इन तीनों के संघर्ष में सोना किसे मिलना चाहिए? या अगर आपको गांव के मुखिया का फैसला सुनना है तो आपको कहानी देखनी पड़ेगी। एक गांव में कीर्ति और बालू नाम के गरीब भाई बहन रहा करते थे। वे दोनों मटके बनाकर अपना गुजारा करते थे। एक दिन बालू को कीर्ति थकी थकी सी दिखाई दी। उसने अपनी दीदी के पास जाकर कहा,
दीदी, मुझे लगता है तुम्हें थोड़ा आराम कर लेना चाहिए। चेहरा तुम्हारा उतरा उतरा सा लगता है।
अगर मैं आराम करूंगी तो काम होने में देरी होगी ना बालू? चल कोई बात नहीं, तू जाकर मिट्टी लेकर आ, तब तक मैं थोड़ा आराम कर लेती हूँ। बालू ने उसकी बात मानी और राम की खेती से मिट्टी लाने के लिए घर से निकल पड़ा। और जब तक वो वहाँ पहुँचता, वहाँ राम और कृष्णा आपस में बात कर रहे थे।
मैं अभी तुम्ही को याद कर रहा था, इतने में तुम आ ही गए। दरअसल अब मुझसे खेती नहीं हो पाती, इसलिए मैंने अपनी जमीन कृष्णा को पट्टे पर दे दी है। आज के बाद जब भी तुम्हें मिट्टी चाहिए होगी, वो तुम्हें कृष्णा से ही लेनी पड़ेगी।
हाँ, मुझे चाहे जिससे भी लेना पड़े, क्या फर्क पड़ता है, मुझे चाहिए तो मिट्टी ही ना।
थोड़ी मिट्टी ली और घर वापस चला गया। आ गया तू बालू, मैं कब से तेरा ही इंतजार कर रही थी।
दीदी, मैंने तुमसे कहा था ना कि आराम कर लो।
बालू ने कीर्ति को अंदर भेजा और अकेले ही मटके बनाने लगा। शाम तक मिट्टी के खत्म होने पर बालू फिर से मिट्टी लाने के लिए खेती पर गया।
सुबह मैं राम से बात कर रहा था तो तुमसे पैसे लेना भूल ही गया। अब तुम फिर से मिट्टी लेने आए हो तो पैसे देकर ही चले जाना।
दरअसल मैं मटके बेचने के बाद ही रामू चाचा को पैसे दिया करता था। अगर आपको पहले से ही पैसे चाहिए तो ठीक है, पैसे तो घर पर रखे हुए हैं, पैसे ले जाना।
ठीक है, वैसे मेरे घर के रास्ते में ही तुम्हारा घर पड़ता है, तो आज के लिए तो मैं घर आकर पैसे ले लूंगा, पर आइंदा अगर तुम पैसे नहीं दोगे तो तुम्हें मिट्टी नहीं मिलेगी।
बालू ने हाँ में जवाब दिया और वहाँ से मिट्टी लेकर घर लौटा। जैसे ही वो घर पहुँचा, उसने देखा कीर्ति मटके बनाने बैठी थी।
दीदी, अभी अभी तो मैंने कहा था ना कि अंदर जाकर आराम करो और तुम फिर से मटके बनाने बाहर आ गई। जब तक तुम ठीक नहीं होती तुम्हें आराम ही करना है, मटके नहीं बनाना। जाकर कुछ खा लो और आराम कर लो।
कीर्ति के अंदर चले जाने के बाद जो मिट्टी वो खेती से लेकर आया था, बालू ने उसका ढेर बनाया। उसमें थोड़ा थोड़ा पानी मिलाते हुए मिट्टी को मटके बनाने के लिए तैयार कर रहा था।
पर जब वो मिट्टी मिला रहा था, तब अचानक से उसके हाथ सोने की चैन लग गई।
दीदी दीदी, जल्दी से बाहर आओ दीदी, देखो तो मुझे मिट्टी में क्या मिला है।
चौंके हुए बालू ने जोर जोर से चिल्लाकर कीर्ति को बुलाया। कीर्ति तुरंत बाहर आई। बालू, क्या ये सच में सोने की चैन है और तुम्हें मिट्टी में मिली है? सच में हम बहुत किस्मत वाले हैं। यूँ कीर्ति ने खुशी जताई। ठीक उसी समय कृष्णा खेती का काम निपटाकर बालू से पैसे लेने के लिए उनके घर पर आया था। उसने देखा कि बालू को मिट्टी में सोना मिला है। ये देख उसका मन ललचाया।
इन बच्चों की तो किस्मत चमक गई। अब मुझे ऐसा क्या करना चाहिए कि ये सोना मेरा हो जाए? कुछ करना होगा।
कुछ सोचकर कृष्णा बालू के पास गया।
मेरी बेची हुई मिट्टी में तुम्हें ये सोना मिला तो ये सोना मेरा होगा।
कृष्णा ने बालू के हाथ से सोना छीन लिया।
भला ये आपका क्यों होगा? आपने तो मिट्टी हमें बेच दी है ना?
यूँ कीर्ति कहती रही, पर कृष्णा ने उसे अनसुना किया और वहाँ से सोना लेकर चला गया। उसके चले जाने के बाद कीर्ति और बालू तुरंत अपने पड़ोस में रहने वाले गांव के मुखिया राजा साहब के पास गए और उनसे न्याय मांगा। मुखिया राजा साहब ने फैसला सुनाने के लिए कृष्णा को वहां पर आने के लिए कहा। गांव में तुरंत ही ये बात फैल गई और राम तक ये बात पहुंची कि उसी की खेती में सोना मिला है।
राजा साहब, आप ही बताइए, मैंने इन बच्चों को अपनी मिट्टी बेची और उसी मिट्टी में सोना मिला तो कायदे से ये सोना मेरा होगा ना? राजा साहब, कल मैं अपनी पत्नी के साथ अपनी खेती पट्टे पर देने के लिए कृष्णा से बात करने गया था। तब बातों बातों में मेरी पत्नी के गले से सोने की चैन निकल कर गिर गई और घर पहुंचने के बाद ही पता चला कि उसके गले में सोने की चैन नहीं। हम बस खेती में जाकर चैन ढूंढने ही वाले थे कि इतने में हमें ये खबर मिली। बस इसीलिए मैं सीधे यहाँ पर आ गया।
राजा चाचा जी, हमने मिट्टी कृष्णा के पास खरीदी, पर उस समय मेरे पास पैसे नहीं थे, इसलिए मैंने घर पर आकर पैसे ले जाने के लिए कहा। पैसे लेने आए थे, इसका मतलब इन्होंने मिट्टी बेची ना।
बालू ने अपना पक्ष सुनाया। मुखिया राजा साहब को ये पता ही नहीं चला कि फैसला किसके हक में सुनाए।
आज रात के लिए ये सोना मेरे पास ही रख दो और तुम सब घर चले जाओ। मैं बहुत सोच विचार कर ये फैसला करूंगा कि सोना किसे मिलेगा।
ये कहकर मुखिया ने उन तीनों को घर भेजा। इन तीनों में से कौन उस सोने का असली हकदार होगा? और आपको क्या लगता है, राजा साहब का फैसला किसके पक्ष में होगा? diaper balu और कीर्ति जंगल के रास्ते जंगल में जा रहे थे और उनके ऑटो में पीछे माता लक्ष्मी बैठी हुई थी और बच्चे इस बात से अनजान थे, आखिर माँ लक्ष्मी उनके ऑटो में बैठी क्यों थी। बच्चों के ऑटो में माँ लक्ष्मी बैठी हुई है, क्या ये बात बच्चों ने जाना? चलिए जानते हैं। एक गांव में कीर्ति और बालू नाम के भाई बहन रहा करते थे।
अपना गुजारा करने के लिए वे दोनों ऑटो चलाया करते। एक दिन diaper balu अकेले ही ऑटो चलाकर गांव के बीचों बीच अकेले चलते आ रहे वेंकट के पास चला गया।
अरे अंकल जी, आइए ना ऑटो में बैठिए, आपको जहाँ जाना होगा मैं छोड़ दूंगा।
क्या कहा तूने? पिद्दी जितना भी नहीं है, diaper पहने हुए तू ऑटो चलाएगा और तू मुझे अपनी ऑटो में बैठने के लिए कह रहा है, ये तो और भी बड़ी बात हो गई। वैसे भी ऐसा कौन सा मूर्ख इंसान है जिसने तुझे ऑटो चलाने के लिए दे दी? तेरे तो पैर भी नीचे तक नहीं पहुंचते होंगे। ना जाने कौन बुद्धू है, हटो मेरी नजरों से।
अंकल जी, अगर आपको मेरी ऑटो में बैठना नहीं है तो ना ही सही, पर इस तरह मुझे या मेरी ऑटो को ऐसा भला बुरा तो ना कहिए, आपको इसका कोई हक नहीं।
जबान लंबी करने की कोई जरूरत नहीं, और अगर मुझसे उल्टी बात की ना तो तुझे यहीं दफना दूंगा।
उस इंसान के ऐसे धमकी देने पर diaper balu डर गया और अपनी ऑटो लेकर वो सीधे घर चला गया। घर वापस लौटे बालू को यूं सहमा सा देखकर कीर्ति उसके पास गई।
भाई, क्या हुआ?
इतने सहमे से क्यों हो? दीदी कीर्ति के पूछने पर diaper balu ने पूरी बात विस्तार से उसे बताई।
रहने देना बालू, अपने साथ अपनी माँ लक्ष्मी है ना, जब तक माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद हम पर बना रहेगा हमारा कोई कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। दीदी, यहाँ गांव में दिन भर ऑटो घुमाने पर भी मुश्किल से दस रुपए की भी कमाई नहीं होती। ऐसी जगह ऑटो चलाने का क्या फायदा? क्यों ना हम शहर जाकर वहाँ ऑटो चलाए, वहाँ हमारी थोड़ी बहुत कमाई तो हो जाएगी।
बालू की कही बात कीर्ति ने भी मान ली। अगले ही दिन से कीर्ति और बालू अपनी ऑटो लिए शहर चले गए। चूंकि कीर्ति और बालू के लिए शहर नया था, इसीलिए वो शहर के सारे रास्ते जानते नहीं थे। उन्हें थोड़ी दिक्कत होने लगी। यूं ही दिन बीते। एक दिन उनकी ऑटो में जगत नाम का एक आदमी बैठा। थोड़ी दूर जाने के बाद बालू ने पूछा,
अंकल जी, हम इस शहर के लिए नए हैं और आपके बताए पते पर जाने के लिए हमें थोड़ी दिक्कत हो रही है। अगर आपके बताए पते पर जाने का रास्ता आपको पता हो तो क्या आप हमें बताओगे? अगर हम अपने हिसाब से जाएंगे तो हो सकता है रास्ता भटक जाए।
क्या तुम बच्चों में अकल है भी या नहीं? मैंने पहले ही बता दिया था कि मुझे कहाँ जाना है। जब तुम्हें रास्ता पता ही नहीं तो मुझे ऑटो में बिठाया क्यों? तुम्हारे ऑटो में बैठने की गलती की है मैंने। रोक दो ऑटो यहीं पर।
बीच रास्ते में ही ऑटो को रोककर वो आदमी उतर गया।
हम वैसे ही बहुत दूर तक आ गए हैं ना, हमें थोड़े बहुत पैसे दे दीजिए।
मुझे धोखे से ऑटो में बिठाया और अब पैसे मांग रहे हो, जाओ यहाँ से।
बेचारे बालू कीर्ति कुछ न कह पाए। चुपचाप अपनी ऑटो लिए वापस अपनी गांव की ओर जा रहे थे।
पर तब तक घोर अंधेरा छा चुका था।
दीदी, हम बेकार ही उस आदमी को बिठाकर उतनी दूर तक छोड़ आए, कोई फायदा नहीं हुआ। और देखो ना, इतनी देर होने की वजह से अंधेरा छा गया। अब अपना रास्ता जंगल से होकर गुजरेगा। मुझे सोचकर ही डर सा लग रहा है।
बालू, अपनी इष्ट देवता माँ लक्ष्मी है ना, उनका स्मरण करते हुए चले जाएंगे, कुछ नहीं होगा। रास्ते में उन्हें एक बूढ़ी औरत खड़ी हुई दिखाई दी। उस औरत को देख कीर्ति ने ऑटो रुकवाई।
माई, आप अकेली यहाँ पर क्या कर रही हैं? आपको कहाँ जाना है माई?
मुझे यहीं पास वाले गांव जाना है। मैं बस राह देख रही थी कि कोई मुझे वहां तक छोड़ दे।
आइए माई, हमारी ऑटो में बैठिए, हमें वैसे भी अकेले में डर लग रहा था।
यूं मासूम कीर्ति और बालू ने उस औरत को ऑटो में बिठाया। बालू और कीर्ति आगे बैठे हुए थे और पीछे वाली सीट पर वो औरत बैठी थी। जब जंगल के रास्तों से ऑटो गुजर रही थी तब पीछे से एक शेर के गुर्राने की आवाज आई। कीर्ति और बालू थर थर कांपने लगे। पीछे की सीट पर बैठी औरत अचानक माँ लक्ष्मी में बदल गई, जिससे अचानक ही जंगल में दिन जैसी रोशनी हो गई। बालू और कीर्ति तुरंत उस जंगल से बाहर निकले। घर के पास पहुंचकर कीर्ति ने कहा,
बालू, हमने तो उस औरत से पूछा ही नहीं कि उन्हें कहाँ जाना है, हम तो उन्हें अपने घर ले आए।
जब कीर्ति और बालू ने पलटकर उस औरत को देखा, वो फिर से अपनी पहले वाले रूप में ही वापस लौटी।
माई, हमने तो आपसे पूछा ही नहीं कि आपको कहाँ जाना था। आप ऑटो में बैठिए और बताइए कहाँ जाना है, हम छोड़ देंगे।
मैं पिछले कुछ बरसों से जहाँ निवास कर रही हूँ वो जगह यही है। आप भला यहाँ कैसे रह सकती है? ये तो हमारा घर है। इस घर में मेरे और मेरे भाई के अलावा और तो कोई नहीं रहता। लगता है आपको गलतफहमी हुई है। आप जरा अच्छे से याद करके देखिए, आप कहाँ रहती हैं? यूं कीर्ति के पूछते ही उस औरत ने साक्षात माँ लक्ष्मी अपने असली रूप में आई। इसका मतलब माँ लक्ष्मी पिछले इतने दिनों से अपने घर में ही रहने लगी थी। इस बात से अनजान हम माँ लक्ष्मी के लिए मंदिर मंदिर घुमा करते थे।
दीदी, तुमने भी तो कहा था ना कि मुश्किल घड़ी में माँ लक्ष्मी अपना साथ देगी, इसीलिए तो जंगल के रास्ते में जब खतरा था, माँ लक्ष्मी अपने साथ अपनी रक्षा के लिए आई। इसका मतलब दीदी, माँ लक्ष्मी अपने साथ ही रहती है।
उस दिन से माँ लक्ष्मी भले ही उन्हें दिखती या ना दिखती, पर कीर्ति और बालू ने ये समझ लिया था कि वे हमेशा उनके साथ ही है, इसलिए वे निडर होकर जहाँ चाहे वहाँ चले जाते। जितना भी मुश्किल साहसी काम होता, वे दोनों माँ लक्ष्मी का स्मरण करते हुए उसे कर देते। इस तरह माँ लक्ष्मी ने उन मासूम बच्चों के दिल में पहाड़ जितनी हिम्मत भर दी थी।